क्या आप जानते हैं दोस्तों इंडिया में एक ऐसा गाउं है जिसे करोडपतियों का गाउं बुलाया जाता है इस गाउं का नाम है हिवरे बजार, महरास्टा में ये आपको मिलेगा और यहां रहने वाले 50 से ज्यादा लोग मिलियनेर्स हैं सबसे इंट्रेस्टिंग चीज़ ये है कि ये गाउं हमेशा से ऐसा नहीं होता था एक समय पर ये बहुत ही ड्राउट प्रोन विलिज थी जहां पर बहुत वाटर क्राइसिस देखने को मिलती थी इस गाउं को पूरा टर्नराउंड करने का क्रेडिट मोस्टली एक ही इनसान को जाता है जिनका नाम है पोपट्राव पवार साल 1989 में पवार पंचायद elections के लिए खड़े होए थे इन्होंने elections जीती और development के नाम पर चमतकार करके दिखाया सबसे पहले इन्होंने स्कूलों को अपग्रेड किया ताकि बच्चों को अच्छी सिक्षा मिल सके फिर इन्होंने water shortage की problem को address किया tube wells पर band लगा दिया ताकि लोग exploit ना कर सके ground water को लोगों को education दी गई कि किस तरीखे के crops उगाने चाहिए जिससे कि ज्यादा पानी consume ना हो इसके इलावा deforestation पर band लगाया गया और 10 लाख से ज्यादा paid plant किये गए इस गाउं में आज के दिन सिरफ तीन परिवार ऐसे हैं जो below poverty line है हिवरे बजार में पचास से ज्यादा लोग करोड़पती हैं और guess कर सकते हैं यह सारे करोड़पती लोग actually में किसान है